नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर वन रिजल्ट की सीरीज चल रही है, तो आज ही के दिन Jindal Stainless Ltd का क्वार्टर वन का रिजल्ट आया है। रिजल्ट कैसा और आगे trading सेशन कैसे रहने वाले, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए, जिससे आपके न्यू न्यू वीडियो की अपडेशन मिलती रहे। तो हम बात कर रहे हैं JSL की, Jindal Stainless Ltd की। बेसिकली कंपनी के नाम से समझ आया कंपनी किस सेगमेंट के, बेसिकली कंपनी स्टेनलेस प्रोडक्ट के अंदर काम करती है, स्टेनलेस के अंदर काम करती है। तो ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं कंपनी, और एवरीवन नोज के जिंदल एक बड़ा ही नाम है जिंदल स्टेनलेस के अंदर, तो काफ़ी अच्छे सेगमेंट के अंदर कंपनी काम कर रही है, काफ़ी लार्ज उसमें काम कर रही है। तो चलिए ज़्यादा समय ना ख़राब करते हुए समझते हैं इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट कैसा रहा और आगे trading, trading सेशन कैसे रहने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए आज है 25 जुलाई और रात के बारह बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं, मार्केट बंद है, कल मार्केट ओपन होगा तो इसमें तेजी हुई गिरावट आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। देखिए इसके जो क्वार्टरली रिजल्ट है इसमें कोई खास अनाउंसमेंट तो देखने को नहीं मिल रही है, बट इनका जो रिजल्ट आया था वो मार्केट में बाजार बंद होने के बाद अपडेट हुआ, यानी कि चार पंद्रह इस पर आउटकम निकल के आया, यानी छः सात बजे तक पूरा अपडेशन देखने को मिली हमारे को। तो इनकी जो अर्निंग्स हैं वो करोड़ के अंदर है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं कैसा रहा इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट। तो Jindal Stainless Ltd NSE BSE दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है छः हज़ार चार सौ इकतालीस करोड़ रुपये का, stock पी चला इसका थ्री पॉइंट थर्टी सेवन का, stock आर ओ सी इसका चल रहा है सैंतीस पॉइंट आठ परसेंट का, बुक वैल्यू इसकी अट्ठानवे पॉइंट सात पैसे की है, रिटर्न ऑफ इक्विटी तक शेयर ने दिया है पैंतालीस पॉइंट वन परसेंट का, डिविडेंड कंपनी नहीं देती, फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। अब देखिए कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने की बात करिए, उसकी कंपनी की जो कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ रेट है पाँच साल की वो है 96.95% के हिसाब से। तो हम बात करें इसके क्वार्टर वन रिजल्ट की, देखिए जून 2022 तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है पाँच हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की, ऑपरेशन प्रॉफिट निकल गया पाँच हज़ार उनचास करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकल गया तीन सौ इक्कीस करोड़ रुपए का, अर्निंग पर शेयर निकल गया सिक्स पॉइंट इलेवन का। अब लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करता मार्च 2022, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी छः हज़ार पाँच सौ चौंसठ करोड़, वो घट के हुई है पाँच हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट आठ सौ बयालीस करोड़ से घट के सीधा पाँच सौ उनचास करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट भी सात सौ छत्तीस करोड़ से घट के सीधा तीन सौ इक्कीस करोड़ हुआ है। ऑपरेशन अर्निंग पर शेयर भी आप देखें चौदह से घट के सीधा सिक्स पॉइंट इलेवन हुआ है। तो ये घटत देखने को मिले हमें क्वार्टर क्वार्टर बाई अच्छी खासी घटत देखने को मिली, चाहे सेल हो, चाहे ऑपरेशन प्रॉफिट हो, नेट प्रॉफिट हो, अर्निंग पर शेयर हो। अब बात करते हैं जून लास्ट ईयर की जून 2021 की लास्ट ईयर सेल थी चार हज़ार तैंतीस करोड़, वो बढ़ के हुई है पाँच हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट 601 करोड़ था, वो घट के हुआ है पाँच सौ उनचास करोड़ रुपए का।
प्रॉफिट था
और साथ ही साथ नेट प्रॉफिट 303 करोड़ था, वो बढ़ के हुआ है 321 करोड़ रुपए का।
साथ
अर्निंग पर शेयर भी 6.21 था, वो घट के हुआ है 6.11 हुआ। देखिए चाहे हम कंपेरिजन करें क्वार्टर क्वार्टर वाइज चाहे ईयर ईयर वाइज, तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज और ईयर ईयर वाइज देखिए क्वार्टर क्वार्टर वाइज सेल में घटा था, बट ईयर वाइज सेल में बढ़ा देखने को मिली है। वहीं ऑपरेशन प्रॉफिट देखेंगे तो क्वार्टर ईयर ईयर वाइज तो ईयर ईयर वाइज डाउन है और क्वार्टर क्वार्टर वाइज भी डाउनफॉल देखने को मिला है। वहीं earning per share net profit की बात करते हैं तो ये क्वार्टर क्वार्टर तो डाउनफॉल है, but year wise up trend में देखने को मिला है। बट अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो क्वार्टर क्वार्टर वाइज और earning earning, earning per share quarter quarter wise और ईयर ईयर वाइज डाउनफॉल देखने को मिला है। देखिए रिजल्ट है खराब, इस रिजल्ट को अच्छा नहीं बोलते क्योंकि अनुमान के अकॉर्डिंग रिजल्ट खराब आया। जिस तरह कंपनी का नाम है, जिस तरह कंपनी सेगमेंट में और जिस तरह से स्टील की डिमांड बढ़ी थी उसको चलते इस कंपनी का रिजल्ट उस तरह से नहीं आया है। तो रिजल्ट है खराब, इसकी तेजी गिरावट आपको कल के दिन देखने को मिलेगी। उससे पहले हम इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो प्रमोटर की होल्डिंग लास्ट क्वार्टर में थी 69.87, वो बढ़ के हुई सेवेंटी पॉइंट सत्तर, सत्तर पॉइंट दस परसेंट हो चुकी है। और साथ ही साथ देखेंगे एफ I की होल्डिंग लास्ट क्वार्टर में पंद्रह पॉइंट दस थी, वो घट के तेरह पॉइंट सतहत्तर हो चुकी है। और एफ I D I की भी होल्डिंग सिक्स पॉइंट इकतीस से घट के सीधा फाइव पॉइंट छियासी हो चुकी है। तो आप देखिए कि बस प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ा बढ़ाई है इस क्वार्टर में, बट एफ I और डी I ने अपनी होल्डिंग घटाई है, ये भी एक नेगेटिव पॉइंट देखने को मिला है। तो आप देखिए रिजल्ट आने से पहले शेयर के अंदर क्या मूवमेंट था वो देखते हैं। तो Jindal Stainless Ltd, तो रिजल्ट आने से पहले शेयर ने अपनी अच्छी खासी एक पॉइंट पच्चीस परसेंट की तेजी लगा के बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ बीस रुपये, हाई मारा ने एक सौ तेईस रुपये आठ अस्सी पैसे का, लो मारा ने एक सौ सोलह रुपये पच्चीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका दो सौ चौबीस रुपये चालीस पैसे का, फिफ्टी टू इसका पचानवे रुपये पाँच पैसे का। पाँच दिन के अंदर तक अभी तक हमारे को सेवन पॉइंट चौहत्तर परसेंट की तेजी दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर ये साढ़े इक्कीस परसेंट की तेजी दिखा चुका है। सिक्स मंथ के अंदर ये साढ़े चौबीस साढ़े चौदह चालीस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। ईयर टू डेट के अंदर सैंतीस पॉइंट अट्ठासी अट्ठासी परसेंट की गिरावट दिखा चुका है, यानी छः महीने के अंदर शेयर ने अच्छी खासी गिरावट दिखाई है, चालीस पॉइंट सैंतालीस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है लगातार छः महीने के अंदर। अब देखिए रिजल्ट तो इसका खराब, अब रिजल्ट का इंपैक्ट कैसे देखने को मिलेगा वो तो कल के दिन इसमें गिरावट होगी, बट चार्ट पे देखते हैं कहाँ सपोर्ट देखने को मिला। देखिए शेयर के अपने अप ट्रेंड की तरफ चल रहा है और एक रैली दिखा रहा था अप ट्रेंड के, बट रिजल्ट खराब आने की वजह से रैली डाउनफॉल की तरफ जाएगी कल के दिन। तो इसमें अब जो मुझे लगता है इसके अंदर आपको 105 तक के लेवल से पहले इसमें फ्रेश एंट्री नहीं करनी है। 105 103 के लेवल पर जब इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। मुझे लगता है अभी यहाँ से गिरावट होगी और गिरावट का दमखम देखने को मिलेगा। अगर ये 113 का लेवल को होल्ड करता था, वहाँ से रिबाउंड करता फिर से तेजी हो सकती है। अगर 113 का लेवल भी ब्रेक हुआ तो इसमें जल्दी आपको 103 105 तक के लेवल भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि शेयर अच्छी खासी गिरावट दिखा चुका, काफ़ी टाइम से गिरावट का ट्रेंड इसमें देखने को मिल रहा है और अब इसमें और गिरावट होगी कल के दिन, क्योंकि शेयर के अंदर जो रिजल्ट इसका खराब आया कंपनी का, उसके चलते इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.